हेलो दोस्तों एक पर फिर मैं पार्ट टू लेकर आया हूँ जो मैं इलेक्ट्रिशन के लिए और इसरो के लिए जो पेपर सॉल्फ करा रहा था उसका ये पार्ट टू है कोश्चन आप इसमें कंटिन्यू करिए अभी मैंने 12 तक कोश्चन करा दिये थे अभी 13 कोश्चन है ज तक कोश्चन दिये हो टेक्निकल है तो हम यहां पर टेक्निकल पार्ट कवर करने वाले हैं देखेगा दोस्तों 113 कोश्चन आप यहां देख सकते हैं यह विजिवल हो रहा है वाट आर्दा एफेक्ट ऑफ शॉंट सर्कुट का इफेक्ट जो होगा वह क्या होगा तो दोस् में आर्द फॉर्मेशन और लो व्ल्टेज एंड और ऑफ दॉसके में अगर देखी जाए तो दोस्तों यहां जो कंडिशन की बात कर रहे हैं शॉंट सर्कुट की तो शॉंट सर्कुट होता है तीनों ही कंडिशन होता आगर आप लो वोल्टेज देजा ही सर्केट मैं तो हो सकता है आर्क फॉर्मेशन उसमें अगर चिंगारियां वगेरा उत्पन हो तब भी हो सकता है एक्सेज़ेव हीटिंग ही टेंप्रेचर जादा हो जाए तब भी इसमें यह कंडिशन हो सकती है तो दोस्तों यह कंडिशन है आपकी शॉंट सर्कृत तो ओल आप दो ओके नेक तो इसमें स्टील पाईफ होता है वह क्या कहलाता है यह प्रोसिस क्या कह Bennett दोरे एक बड़े इस बात नवी से पानी लिए जाता है यह कहलाता क्या है, तो इसे हम लोग क्या कहते हैं, इसमें यह पूछा गया है, तो दोस्तो इसका जो अंसर है, देखें यह जैसे आप ऑप्शन में इसमें देख सकते हैं, इसमें इसमें दिया है, रिजर्वाइर कहलाता है, या प्रेसर चैनल कहलाता है, या सर्च टेंग कहल या न्यूच करते है दो दोस्तों इसका अंसर है यह जो है यह हिस टोकड हो decision यह धिए तो दूस्त है। यूनिवर्सल मोटर होती है। और व कॉन सी उनिवर्सल मोटर होती है। इसमें सारा portion इसमें cover किया गया है तो आप इस paper को बहुत अच्छी समझेगा अगर आपने 100 question इसके लगा लिए तो आपको काफी benefit मिलने वाला है आने वाले exams में तो अगला इसमें दिया है 116, 116 कह रहा है the no load, the no load power factor for a induction motor की case में induction motor की बात कर रहा है इसमें no load में power factor की value कितनी होती है दोस्तों यह standard value है यह आपको याद करना है कि standard value कितनी हो सकती है समझत का तो इसकी standard value ही होती है 0.15 next is इसमें safety factor की बात कर रहा है यह कितना हो रहा है power जब installation किया रहा है तब कितना होता है तो दोस्तों यह values कुछ predefined है यह आपको बिल्कुल याद करना और बिल्कुल paper में कई बार कोश्चन नहीं पूछा गया है और यह repeated question है अकसर exam में आते रहते है तो इसकी value होती है 2 okay what is the power safety used for current rating in a power installation its value is 2 तो safety power factor कितना होगा आपका 2 होगा P type material P type material is formed by doping a semiconductor तो P type material कौन सा होता है जब हम semiconductor में doping करते हैं तो यह P type material होते कौन से हैं दोस्तों यह आपको पता होना चाहिए P type कौन से होते हैं N type कौन से होते हैं जैसे मैं आप एक discuss कर रहा हूँ P type material के बारे में P type और N type ठीक है P type जो होते हैं Boron, Aluminium, Thelium, Indium, Thelium, N type होते हैं Phosphorus, Arsenic, Antimony, Bismuth यह आपके N type material है यह आपके P type है तो यहाँ पर जो option दिया गया है option ने बोला Boron, Gallium, Indium यह आपके P type है फिर बोला जो दिया गया है इसमें तो सिर्फ दो ही दिया गया तो आगे Boron और Indium दिया गया फिर आगे Phosphorus और Salver दिया गया तो ठीक है तो P type material इस फॉर्म इसमें कहा रहा है P type material बनता है by doping a semiconductor with किसमें मिलाकर यह डोपिंग जो हम करते हैं तो P type material इसमें इसमें कौन सा है ठीक है किसमें अर्दचालग मिलाकर तो इसमें यह पूछागे तो इसका answer आपका हो गया क्योंकि A में इसमें कि आपके सारे option आ रहे है कौन कौन सी आ रहे है…Boron आ रहा है UK वे वे बन गया तो इसमें वे पाता है और दिइसरे और बन वे बन दो इसमורה हो और 시ल से तो आपका depends सब्सक्राइब करने वाला उसमें इसमें आपको बता हूँ कौन से डायोट किसकी तरह काम करता है या किसकी और भी डिफरेंट नाम है इसा की डायोट जो है वो टरनल डायोट को हम लोग कहते हैं ऐसी इसलिए जीन डायोट के भी एसी बहुत सारे नाम है ओके फोटो डायोट यहां पर देख रहा है 120 कोश्चन ने बोला है Aluminium conductor kevel can be joined by Aluminium conductor kevel होती है Aluminium की कोई भी kevel है वह हम किसके द्वारा हम उसे joint करेंगे उसमें जो welding होगी वह किस परकार की होगी तो वह कौन सी है तो वह होता है यह process gas welding होती है soldering होती है compression होती है thermit welding होती है दोस्तों यह होता है compression compression होता है Aluminium conductor kevel को अगर आपको joint करना है तो compress करके उसे जोड़ सकते है compression करना होगा next है resistivity of the Aluminium है 20 degree तो 20 degree की case में resistivity कितनी होती है किसी Aluminium की तो दोस्तों यह सब value predefined होती है okay तो इसकी value यह है आपको 2.6 ohm m2 ohm sorry 2.6 ohm meter तो आपको पता है resistivity ohm meter मात्रक होता ही है इसका तो यह 2.6 ohm meter this is answer next is which one which one of the following statement correctly represent the systematic error ठीक है तो इन में से कौन से ऐसा objective हमारा जिसमें error है ठीक है जिसमें error दी गई है these error can be calculated from the detail of the instrument an error com kisive instrument की detail से प्राप करते है these are the residual error कहलाती है these error may occur under the control condition control condition पर depend करेंगी यह last दिया है these are the error committed by the experiment किसी experiment के द्वारा ही यह systematic error create होती है तो इसका answer क्या हुआ तो दोस्तों इसका answer है हमारा a these error can be calculated from the detail of instrument जब instrument को हम किसी detail से जानकारी से देखते हैं पूरा एक measure करेंगे तब में final में जो error मिलेगी वो systematic error है कोई भी हम systematic way में कोई भी work करते हैं तो system से वो system पूरत चलेगा और final में जो हमें error मिलेगी वो systematic error कहलाती है okay next इसी type से आपको दिया है 123 question electric drive is becoming more and more okay more and more popular because electric drive popular होती है क्यों okay okay 30th means है यह सारे तो यह होता है आपका देखिए it provides smooth and easy control इसलिए यूज़ता है it is cheaper सस्ते होते हैं यह simple and reliable होते हैं आसानी से इने विश्वास कर सकते हैं हाँ लेलो and all of the above इसमें कहरें all of the above इसका answer है all of the above simple question है electric device ज्यादा तर हम लिए यूज़ते हैं popular होते हैं अधिक प्रिचलन में हैं क्यों because इसमें सारी condition applicable है यह easily control हो जाते हैं cheaper होते हैं simpler होते हैं okay next 124 question देख सकते हैं visible हो रहा है देखिए the following gas is used in tungistan inert gas building process ठीक है tungistan जो inert gas होती है उसमें जो building के लिए बात कर रहा है इसमें जो building होती है okay तो कौनसी gases प्रियोग करेंगे building के लिए इसमें कह रहा है कौनसी gas आप प्रियोग करेंगे कौनसी gas use की जाती है ठीक है कौनसी gas use की जाती है building process के लिए tungistan inert gases building process में तो oxygen यूज़ करेंगे, आरगन करेंगे, helium करेंगे, hydrogen करेंगे, सबका अपना पर दोस्तों महतर है, ठीके, तो यहाँ पर बात कर रहे हैं, tungsten inert gas, tungsten inert gas में आरगन गैसी यूज़ होती, कौन सी होती, आरगन, आरगन गैसी यूज़ होती है, next है, which of the following parameter place limitations on exciter output, तो parameter place limitations on exciter output, ठी parameter कौन सा होता है, power factor होता है, field coil heading होता है, दोनों ही होते है, या prime mover output होता है, इस इस्तिती में अगर हम देखें, तो इसका answer होता है, both, और बैसे भी आपको अगर paper में question आता है, तो mostly 90% option आपके both ही होते है, अगर इस type से आते, 90% probability है, कि आपका जो both जिसमें होगा, वो answer होगा जादा तर, okay, मैं जादा तर यहाँ पर discuss कर रहा हूँ, इस type के जितने भी मैंने objective देखें, जादा तर उसमें इतना मिल जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है, सारे ही ऐसा होगी, it is not compulsory, okay, which of the following parameter, place, limitation, exciter output, तो इसमें क्या होता है, exciter output की रूप में power factor भी होता है, field coil heading, दोनों, य आपको पता होने चाहिए, zero power factor leading effect of the armature reaction in a synchronous generator, synchronous generator का case में कह रहा है, zero power factor leading करता है, तो दोस्तों, leading की बात कर रहा है, zero power factor leading effect of armature reaction in a synchronous generator, तो यह होता है आपका cross magnetization, cross magnetization, cross magnetization के लिए power factor lead करता है, actually, यह थोड़ा से doubtful question भी लग रहा है, मुझे, इसका भी नहीं होना चाहिए, यह थोड़ा doubtful question लग रहा है, actually, मैं इसमें आपको concept बताता हूँ, यह बहुत ही important concept इसका, इसका भी नहीं होना चाहिए answer, देखिए, समझेगा, actually, होता है, यह मैं जो चार्ट बनवा रहा हूँ, आप इसको बिल्कुछ समझ लीजे, यह cross magnetization माल लीजे, cross magnetization, okay, इसे आप माल लीजे, जो एक condition है, demagnetization, नीचे, और उपर माल लीजे, magnetization, magnetization, okay, magnetization हो गया, यह condition for generator के लिए है, इस साइट अगर मैं बात करूँ, यह motor के लिए condition है, तो एक इसमें आपका power factor led करता है, led, और इसमें power factor आपका lag करेगा, जबकि motor के लिए opposite condition है, इसमें power factor lead करता है और इसमें power factor lag करेगा, तो अगर इसमें आपते बात करें lag, एसमें cross magnetization में unity power factor होता है , लेट मींस इसमें डियर लेक करेगा तो पामरी डीर लेड़ करेगा तो पावराइब का 5 जीरो उने वाला है जा लिlets अब हम लोग 75 e को दीवल है उनेवीद्वेसर देखा लिए 1 2 106 की बात कर रहे हैं push Myers पावरक्टर है लीडिंग लोड इफेक्ट वार्म जेन पावर्फेक्टर हिसे सिंक्रोबधेंग लेटर की बात करते हैं जीरो पावर Dziękuję पुन मैंने यही पर मान यहीं पैना पर प्ताया ऑक्रफटर लीडिंग में पारी स इंक्रोडिया व्रीक में लीड होके यह कहा जा रहा है, magnetization में, अगर lag होता तो आपका demagnetization में होता है, अगर कुछ नहीं होता है, तो इन दोनों कि इसमें, क्या होगा, आपका magnetization, तो which option is true, आपका होगा C, तो इसमें सही answer है, बिल्कुल C, को कि C इस बिल्कुल correct answer, C आपको बिल्कुल correct answer होगा, ठीके यह हो गया question, अब हम लोग देखते हैं, 127 question, 127 में कह रहा है, core loss of the transformer consists of, जो core loss होता है, वो किसका होता है, तो आपको ही पता है, यह core loss होता है, वो hysteresis और eddy current को combination होता है, ठीके, दूपरकार के basic loss है, core loss और copper loss, ठीके, तो core loss होगा, यह इसके दो पार्ट है, eddy current और hysteresis, तो option is D, A A and B, okay, A and B answer होगा, 128 देख सकते हैं, open circuit test, smart circuit, set are performance, तो यह perform करे जाते हैं, यह किसके लिए, high voltage, low voltage के लिए, low voltage only, high voltage only, यह low and high voltage के लिए, okay, तो यह मैंने आपका transformer के इसमें वीडियो डाला हुआ है, आप उस वीडियो को बहुत अच्छे से देख सकते हैं, उसमें, मैंने इसक concept बताया है, आपको कि low voltage के लिए कैसे हो, high voltage के लिए कैसे, तो open circuit test use for the low voltage and short circuit use for the high voltage, तो open circuit low के लिए यूज करते हैं, और आप देख सकते हैं, short circuit high के लिए यूज करते हैं, तो option D is correct, option D में correct हो जाएगा, आप वीडियो को पॉस्ट करके भी समझ सकते हो, बाद में ठीके, next question 12 99 कह रहा है, in a series resonance circuit, increase in the value of C, कह रहा है, series resonance circuit में, अगर C की value बढ़ा दें, तो इसमें इसे क्या होगा, resonance frequency will decrease, आपको पता होने चाहिए, आपको पता होने चाहिए, ये resonance के लिए, जो frequency का formula होता है, f equals to 1 upon 2 pi, under root LC होता है, अगर इसमें आप C की value को, इसमें बोला है, increase in the value of C, अगर C की value को बढ़ाते हैं, तो frequency obviously कम होगी, तो resonance frequency will decrease, resonance frequency कम हो जाएगी, हाँ, और सही है, ठीक है, ये सही हो सकता है, आपको बिलकुल सही हो सकता है, तो ये सही है, ये option, अब इसमें के रहा है, q will decrease, q की value की value में भी कम हो जाएगी, ओके दोस्तों, आपको पता है quality factor, quality factor क्या होता है, resonant frequency upon bandwidth, दोस्तों ये जो fre, resonant frequency हो जाएगा, कम हो जाएगा, तो quality factor भी कैसा हो जाएगा, decrease हो जाएगा, quality factor भी decrease हो जाएगा, because it is directly proportional to resonant frequency, फिर कह रहे हैं bandwidth increase, bandwidth increase हो जाएगा, तो इसमें bandwidth increase हो जाएगा, इसमें ये बात कर रहे हैं, तो resonant frequency decrease भी, तो इसके इसमें quality factor decrease होगा, quality factor decrease होगा, तो bandwidth आपके कैसे होगा, bandwidth क्या होता है देखेंगे आप, resonant frequency जो है, directly proportional होता है, Q into bandwidth, यह relation हो जाएगा, अगर यह decrease होगा तो यह decrease होगा, यह decrease होगा तो इसके proportional ही है ठीक है, तो यह constant की तरह काम करेगा इस case में, कोई एक constant की तरह काम करेगा, जब यह constant तो यह दोनों options ही होगा इस case में, clear, जब यह दोनों case में work करने लगी constant की तरह काम करने लगया इस case में हम लोग इसको नहीं ले सकते और वैसे इन दा case अगर हमें यूज करें इसे देखिए समझने वाले concept depends on the option आप कैसे ट्रिक लगाते हैं इसमें यह option बिल्कुल correct है क्योंकि quality factor कम होगा तो obviously quality factor कम होगा तो bandwidth बढ़ेगी लेकिन यहां पर क्या है कि कम हो रही है तो पूरा portion यह automatically देखा जाए यह portion बढ़ेगा अगर इस case में देखें लेकिन अगर नॉर्मली तो quality factor भी कम हो रहा तो हम bandwidth इसमें increase होगा तो अगर ऐसे हम समझें तो इस case में यह भी सही है लेकिन इसमें लास्ट option क्या दिया है फिर A and B तो option फिर हम लोग लगा देंगे D because A and B correct C V है लेकिन इसमें C नहीं दिया तो D क्लियर है तो आपको थोड़ा समझना है इस टाइप से प्रूपर में question होगा next दिया है 130 question 130 में बोला है for the same resistance दा दान दीजिएगा इसमें बोला गया है for the same resistance the diameter of the aluminium conductor के रहे same resistance के लिए aluminium जो होता है conductor का diameter कितना होता copper के picture दोस्तों यह को याद कर लीजिए 1.26 times होता है copper के conductor की diameter के okay इससे भी ज्यादा clear next next बोला गया इसमें it is required to measure the temperature in the range of 1300 से 1520 the most suitable thermocouple is ठीक है temperature measure कर रहे हैं 1300 से लेके 1500 तक 1300 से लेके 1520 तक यह temperature किसके लिए होता है chromel constanton ने यह thermocouple की तुमारे plates का arrangement होता है कई birring combinations होते है chromel constanton हो गया iron constanton chromel aluminum platinum rhodium ऐसी platinum constanton भी होता है aluminum constanton भी होता है कई सारे होते हैं इसमें combinations तो यहाँ पर आप जैसे देख सकते हैं तो इसके लिए अगर मैं बात करो तो इसका answer is D because this temperature only suitable for the platinum and rhodium यह आपको contrast करना है यहां करना है okay next question very easy question दिया है इसमें बोला है zero से लेके 200 volt volt meter has a sensitivity of 1 kilo ohm तो यहां पर साफ साफ देख सकते हो क्या दिया voltage आपको दिया है 200 resistance केतना दिया आपका 1 kilo ohm ठीक है इसमें sorry 1 kilo ohm पर bolt यह आपको resistance नहीं यह आपको दिया sensitivity है okay sensitivity आपको दिया है 1 kilo ohm पर bolt तो इसमें बोला है resistance नका लिए तो आप आराम से कर सकते हैं आपको पता है कि sensitivity आपको दिया है कितना one thousand है ना one into one thousand लिख सकते हैं that means आपको इसमें कितना होने वाला है तो इसमें अगर मैं बात करूं तो 200 और यह kilo में था तो 200 kilo ohm यानी की resistance की value कितना है 200 kilo ohm 20 correct answer okay 133 देख सकते हैं 133 में in a low power factor watt meter the compensation coil is connected ठीक है 133 question है इसके लिए क्या हो जाएगा कि रहें low watt meter low power factor watt meter में compensation coil low connected होती है कैसे दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं जैसे low power low power factor watt meter में क्या होता है एक्चली जो हमारा watt meter होता है इसमें दो प्रकार की coil है थीक है यह आपका watt meter है यह क्या है जो एक को देख से कानेक्ट होती ही यह भात कर रहे है तो आपकी यह होती ही current coil और प्रेसर coil current coil में क्या होता है ठीक wire होती है इसमें ठीक wire and less number of tons नमबर of tons कम होंगे थीक wire होंगे इसमें thin wire होते हैं thin wire and large number of turns large number of turns लार्ज नंबर और तंद अधिक यहाँ में लोग है वाट मीटर में तो इसमें लोग यहां पर क्या ऐसें कहां पंपनेशंबेल कोईल करते हैं फोट होती है तुछाएंगा इन सीरीच कहां इन सीरीच तो सबih नहीं होगे है्ड का अंसर C option खरें दोस्तों दूश्ते पार 2 के बाद में पर्थी डालने वाला हूं जिस में आंगे कोश्चन तो दोस्तों आप बहुत अच्छे से पढ़िए कोई भी दिक्कता है आप मेरे से डाइटली कॉंटक्स कर सकते हैं मेरा नंबर भगेरा भी इस पर सारा दिया गया है ओके आप देख सकते हैं आप मुझे मेल भी कर सकते हैं अरुन.डचा91.डगम.ड़िए और आप इस बीडियो को भी देखिएगा और मैं वाकि लिंक कर दूँगा धन्यवाद वीडियो को लेकिन सब्सक्राइब चरूर करें ध्यान दें सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें ता झाल झाल झाल